Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो के कंटेंट की क्वालिटी आप एंड तक रहकर ही समझ पाएंगे किस तरह के कंटेंट मैं आप लोगों के लिए ला रहा हूँ। और लास्ट में क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किए गए अध्ययन के अनुसार निम्नलिखित में से किस नदी पर चीन द्वारा बनाए गए बांधों के कारण अनुप्रवाह देशों में सूखे की स्थिति देखी गई? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? मेकोंग नदी। हाल ही में अध्ययन के अनुसार मेकोंग नदी पर चीन द्वारा बनाए गए बांधों के कारण अनुप्रवाह देशों में सूखे की स्थिति जो है वो आपकी देखी गई। भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण क्या है? भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण, तो भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका ग्राम सभा। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। क्योंकि मैं आपको बता दूं, देखो ग्राम सभा का जो गठन है पंचायत के 18 वर्ष से अधिक आयु के वयस्क व्यक्तियों को मिलाकर किया जाता है। ग्राम सभा की बैठक में संबंधित ग्राम सभा के सभी निवासी भाग लेते हैं और ये जो है ये एक प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दुष्प्रेरण का अपराध किया जा सकता है? तो किसके द्वारा दुष्प्रेरण का अपराध किया जा सकता है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका षड्यंत्र के द्वारा। चौथा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? जल्दी बताइए। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी, तो अगर हम बात करें भारतीय प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी के बारे में, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? गोदावरी। गोदावरी सर जो है ये भारतीय प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी है। धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता का अधिकार वर्णित है किस अनुच्छेद में? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? आर्टिकल 26 में। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर आपके सामने, निम्नलिखित में से किसका संबंध आत्मरक्षा के अधिकार से है? जल्दी बताइए, किसका संबंध आत्मरक्षा के अधिकार से है? तो सही आंसर हो जाएगा जयदेव बनाम स्टेट। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राज्यसभा का कार्यकाल जो मूल संविधान के अंतर्गत पाँच वर्ष का था, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा बढ़ाकर कितना कर दिया गया था? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? छः वर्ष। यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। कौन से संविधान संशोधन के द्वारा? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। ठीक है, और आप सभी लोग जानते हैं कि एक तिहाई सदस्य अपना कार्यकाल पूरा होने पर अपना पद का त्याग करते हैं प्रत्येक दो, दो वर्ष में, ये तो आपको पता ही होगा, है ना। संविधान की किस धारा के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का हमला सीधे उच्चतम न्यायालय में उठा सकेगा, किस आर्टिकल के तहत?
हनन है, मैंने शायद हमला पढ़ दिया है, हनन है, मूल अधिकारों का अगर हनन हुआ तो आप किस आर्टिकल के तहत उच्चतम न्यायालय में जा सकेंगे? तो सही आंसर हो जाएगा आर्टिकल बत्तीस के तहत, क्योंकि आर्टिकल बत्तीस ही आपको क्या देता है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसमें पांच प्रकार की रेट जो है वो आप दायर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इकतालीस गा के अंतर्गत राज्य सरकार पुलिस नियंत्रण कक्ष स्थापित करेगी। तो सही आंसर हो जाएगा राज्य तथा जिला स्तर पर, पहला ऑप्शन करेक्ट। तरल से भरे हुए बीकर का तल किस कारण से कुछ ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है? जल्दी बताओ। तो ये आपका अपवर्तन के कारण, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। हाल ही में किस संस्था द्वारा जारी की गई एक रिपोर्ट के अनुसार कोविड नाइन्टीन के कारण वर्तमान में विश्व की आधी श्रमिक आबादी के लिए अपनी आजीविका खोने का खतरा बन गया? तो किस संस्था द्वारा यह अध्ययन किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बोलने की ज़रूरत है नहीं है, आप सभी लोग जानते हैं कि स्थिति जो है वो कोविड नाइन्टीन ने कैसी बना दी है, जो रोजगार है उसके, क्योंकि गरीब तबके का जो व्यक्ति है वो बेचारा सबसे ज़्यादा जो परेशान हुआ वो वही एक व्यक्ति हुआ। बता सकता नहीं हूँ क्योंकि आप सभी लोग परिचित होंगे हर क्षेत्र से। भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग होता है? तो आप सभी लोग जानते हैं भारत का जो राष्ट्रपति है ये संसद का अभिन्न अंग होता है, लेकिन संसद के सदन दो होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा, लेकिन अंग राष्ट्रपति भी होता है। तो क्वेश्चंस की डेफिनेशन पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से महिलाओं की सुरक्षा या कल्याण से संबंधित कौन सा अधिनियम पिछले दो वर्षों में पारित किया गया? क्वेश्चन नंबर 53। तो सही आंसर हो जाएगा कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न निवारण प्रतिषेध एवं प्रतितोष अधिनियम, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन युक्ति युक्त ऑपरेटर नहीं है? निम्नलिखित में से कौन युक्ति युक्त ऑपरेटर नहीं है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? एड, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन करेक्ट। एंड गेट आपने पढ़ा होगा, नॉट गेट पढ़ा होगा और गेट पढ़ा होगा, बाकी एड गेट आपने नहीं पढ़ा होगा, इसलिए यही नहीं है पहला ऑप्शन करेक्ट। भारतीय संसद के अपर हाउस को किस नाम से जाना जाता है? अपर हाउस का मतलब उच्च सदन से है, और उच्च सदन कौन सा होता है आप सभी लोग जानते हैं। तो उच्च सदन है आपका राज्यसभा, राज्यसभा और निम्न सदन है आपका लोकसभा। किशोर न्याय, जिसको हम बालकों की देखरेख और संरक्षण अधिनियम 2000 के अधीन देखरेख और संरक्षण की आवश्यकता वाले किसी बालक को निम्नलिखित में से किसके द्वारा बालक कल्याण समिति के समक्ष पेश किया जाएगा? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो आपका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई भी, यानी कि कोई पुलिस अधिकारी के भी समक्ष पेश कर सकते हैं, कोई सामाजिक कार्यकर्ता या लोकात्मक से अभिभूत कोई नागरिक के समक्ष पेश कर सकते हैं, और कोई लोक सेवक के समक्ष पेश कर सकते हैं। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। क्या आप जुलूसों को सांप्रदायिकता का कारण मानते हैं?
तो आपका सही आंसर होगा यह जुलूस की प्रवृत्ति पर निर्भर करता है। अगर शांति रूप से आप ले जा रहे हो तो बिल्कुल ठीक है, और अगर आप शोर उधम मचा करके या दूसरों के जो अधिकार है उनको हनन पहुंचा करके ले जा रहे हैं तो सांप्रदायिक का कारण भी मान सकते हैं। तो हाँ भी कंडीशन हो सकती है, ना भी कंडीशन हो सकती हो सकती है, ये डिपेंड करता है जुलूस की प्रवृत्ति पर। मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है सर? प्रधानमंत्री, पहला ऑप्शन करेक्ट। पिचर शब्द का संबंध किससे है? पिचर, तो पिचर शब्द का संबंध जो है ये बेसबॉल से है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। बाल विवाह के अनुष्ठान को करने के लिए दुष्प्रेरण करने वाला दंडित होगा, तो सही आंसर हो जाएगा दो वर्ष तक या एक लाख तक का जुर्माना, चौथा ऑप्शन करेक्ट। हाल ही में बजट पारदर्शिता और जवाबदेही में भारत को कितने स्थान पर रखा गया? करंट का ही है, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? तिरपन बे, फिफ्टी थ्री बे, चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है आपका कि भारतीय संविधान में किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पर्यावरण के बारे में उपबंध किया गया? चारों ऑप्शंस आपके सामने ये है, तो सही आंसर हो जाएगा संविधान संशोधन बयालीसवां अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, चौथा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका राष्ट्रपति, पहला option correct. What went wrong पुस्तक की लेखिका कौन है? What went wrong sorry, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? किरण बेदी, चौथा ऑप्शन करेक्ट। पुलिस अधीक्षक कब रजिस्टर से फरार अपराधी का नाम निकलवाएगा? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? गिरफ्तारी पर और सुनिश्चित मृत्यु पर, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी कौन है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? मंत्रिमंडल सचिव, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की किस धारा में प्राणी शब्द को परिभाषित किया गया है? तो किस धारा में किया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा धारा दो एक में, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो किस सिख गुरु ने कहा था? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा sir? Option number D, Guru Arjan Dev ने, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो कौन करता है? राज्यपाल करता है सर, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। भारत भारतीय के संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहाँ किया गया है और लिया कहाँ से है? संघवाद की धारणा कहाँ से ली गई है? कनाडा से। और संघीय शब्द का प्रयोग कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है संघीय संविधान में कहीं भी नहीं, ये ध्यान रखना, कहीं भी नहीं हुआ है। चौथा ऑप्शन करेक्ट। हाल ही में किस राज्य ने डीजल, पेट्रोल और मोटर स्पिरिट के लिए कोविड नाइन्टीन उपकर लगाने की योजना शुरू की? तो सही आंसर हो जाएगा नागालैंड, पहला ऑप्शन करेक्ट। खराब एवं बिगड़ती कानून व्यवस्था के लिए उत्तरदायी है कौन?
पुलिस एवं राजनीति, तीसरा ऑप्शन करेक्ट, एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, समझ सकते हैं। राज्य की वास्तविक कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग करके किसके प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? राज्य की वास्तविक कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका मुख्यमंत्री, पहला ऑप्शन करेक्ट। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 कब अधिनियमित हुआ? तो सही आंसर हो जाएगा 9 जून 2000 को, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। साइबर अपराध निम्नलिखित में से किससे मूलतः संबंधित होता है? साइबर अपराध कंप्यूटर से होता है, संचार युक्तियों से, इंटरनेट सभी से होता है भैया, चौथा ऑप्शन करेक्ट। लोकसभा अथवा विधानसभा के किसी चुनाव प्रत्याशी की जमानत राशि कब तक जब्त की आ, कर ली जाती है? जल्दी बताओ, कब तक जब्त कर ली जाती है? चार ऑप्शंस आपके सामने ये रहे, देखो आ, पहला ऑप्शन दिख गया, चलो ये भी दिख गया आपका। सही आंसर हो जाएगा जब वह कुल मतदान के एक बटे छः मत भी प्राप्त ना कर सके। जैसे कुल मतदान है आपके साठ, एक बटे छः यानी कि दस मत भी अगर वो उसने प्राप्त नहीं करे तब जो है वो जमानत राशि जो है वो आपकी जब्त कर ली जाएगी। जनहित का सामान्य उद्देश्य क्या है? जनहित का सामान्य उद्देश्य, तो सही आंसर हो जाएगा आपका सामाजिक, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 के अंतर्गत जुर्माने को नियत करने के लिए विचार में लिए जाने वाले विषय किस धारा में वर्णित किए गए हैं? तो किस धारा में वर्णित किए गए हैं? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? धारा 14 में, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो कहाँ देख सकते हैं सर? प्रस्तावना में, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा आध्यात्मिक सरकार का एक गुण है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। चारों ही ऑप्शंस में दिखा दे रहा हूँ। निम्नलिखित में से कौन आध्यात्मिक सरकार का एक गुण है? तो इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये थे आपके 40 Gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, देख तो लिए ही होगा, अगर आप यहाँ तक देखें तो मैं आपसे बोलूँगा कि आप वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो। प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।